दिल्ली एनसीआर प्रदूषण मामले पर आज सुप्रीम कोर्ट फिर से सुनवाई करेगा। बीते दिन हुई सुनवाई में कोर्ट ने संकेत दिया था कि वो एक स्वतंत्र टास्क फोर्स का गठन करेगा। साथ ही केंद्र और राज्य सरकारों को 24 घंटे का समय देते हुए कहा था कि वो कुछ करें, नहीं तो अब कोर्ट कदम उठाएगा। कोर्ट ने सख्त रवैया दिखाते हुए सुनवाई में दिल्ली सरकार को जमकर फटकार भी लगाई थी। कोर्ट ने सीधे शब्दों में कहा है कि दिल्ली सरकार सिर्फ प्रचार पाने की कोशिश में जुटी रहती है, उनके प्रयासों में कोई गंभीरता नहीं दिखती। कोर्ट का मानना था कि केंद्र और राज्य सरकारें बहुत तरह के काम करने का दावा कर रही हैं, लेकिन हकीकत में कुछ भी होता हुआ दिखाई नहीं देता। जजों ने कहा कि इस समय भी एक्यूआई स्तर 450 से ऊपर है। चीफ जस्टिस रमना ने आगे कहा कि हम तीनों जज आपस में बात कर रहे थे कि अब हमें कोई सख्त कदम उठाना पड़ेगा। हम एक स्वतंत्र टास्क फोर्स का गठन कर सकते हैं, फ्लाइंग स्क्वाड भी बना सकते हैं और जो प्रदूषण फैलाने वाले उद्योगों, निर्माण और गाड़ियों पर सीधी कार्रवाई कर सके। तो एक बार फिर से आज सुप्रीम कोर्ट में बढ़ते प्रदूषण को लेकर सुनवाई होगी। आपको बता दें कि कल सुप्रीम कोर्ट ने केंद्र और दिल्ली सरकार को जमकर फटकार लगाई थी। साथ ही साथ दिल्ली सरकार से कहा था कि जब वर्क फ्रॉम होम की व्यवस्था वयस्कों के लिए की जा रही है तो बच्चों के लिए आखिरकार स्कूल क्यों खोले गए हैं। ऐसे में कल दिल्ली सरकार की तरफ से फैसला लिया गया कि स्कूल अब बंद कर दिए जाएंगे, यानी कि आज से दिल्ली में स्कूल फिर से बंद कर दिए गए हैं।